हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? आज मैं आई हूँ अपने किचन में अपने रसोई घर को पूरी अच्छी तरीके से साफ़ करने। बहुत सारे ऐसे तरीके होते हैं, ऐसे हैक्स होते हैं जिससे हम अपने किचन की क्लीनिंग को बहुत ही इजी टास्क बना सकते हैं। और अगर आप इस वीडियो को पूरा देख के ये सारी चीज़ें फॉलो करते हैं तो किचन क्लीनिंग आपके लिए भी बहुत ही ईजी टास्क हो जाएगा। तो आज मैं करने वाली हूँ डीप क्लीनिंग, इसलिए कबर्ड से सारी चीज़ों को बाहर निकालेंगे। सबसे पहले एक डीआईवाई क्लीनर बनाएंगे जिसे बनाना काफ़ी ज़्यादा आसान है। आप एक स्प्रे बॉटल में ले लें बेकिंग सोडा, उसके बाद आप डालें विनेगर, विनेगर डालने के बाद आप डालें डिश वॉश और पानी डाल के आपका बहुत ही इजी डीआईवाई क्लीनर बनके तैयार है, जिससे मक्खी, चींटी, कॉकरोचेस वगैरह बिल्कुल दूर हो जाते हैं। तो घर के और जगह की सफाई करने के दौरान मुझे मिला ये कपड़ा। एक्चुअली ये सैंडो गंजी है, लेकिन इस तरह की सैंडो गंजी से सफाई काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है। तो सबसे पहले डीआईवाई क्लीनर को अपने जो रैक है उसे हम स्प्रे करेंगे और यहाँ पर मैं इससे साफ़ कर रही हूँ जी। और यस, एक और बहुत ही बड़ी चीज़, अगर आपका किचन छोटा है, आपके किचन में बहुत ज़्यादा स्पेस नहीं है, तो आप अपने किचन की सफाई के लिए सेक्शन वाइज चीज़ों को लें। एक रैक को हटाएं, उसे क्लीन करें, या एक कबर्ड को आप खोलें, आप उससे सारी चीज़ों को बाहर निकालें, क्लीन करें, ऑर्गेनाइज करें, तब आप उसे डेकोरेट करें। तो यहाँ पर मैं अपने एक रैक को हटा के सारी चीज़ों को वापस से लगा रही हूँ। उसके बाद आएंगे नीचे की तरफ। वेल, हमारे घर पे कोई ना कोई ऐसा स्पेस ज़रूर होता है जहाँ पर हम स्टोरेज रखते हैं। बहुत सारे टिफ़िन बॉक्स जब हम ट्रैवलिंग में जाते हैं या कोई फूड कंटेनर बाहर से आता है तो उसे हम यहाँ पर रखते हैं। कॉकरोच, साथ ही इसकी हालत देख के मुझे यहाँ लगता है कि यहाँ कॉकरोचेस वगैरह की प्रॉब्लम भी काफ़ी ज़्यादा होगी। मैं यहाँ पर धुले हुए बर्तन या जो भी एक्स्ट्रा सामान होता है वो यहीं पर रखती हूँ, लेकिन काफ़ी ज़्यादा अभी अनऑर्गेनाइज्ड है। तो धीरे धीरे करके सारी चीज़ों को बाहर निकालेंगे और आपको बताऊंगी कि आप किस तरीके से अपनी चीज़ों को मैनेज कर सकते हैं। तो अगर आपके घर पे कॉकरोचेस है, आपके किचन में कॉकरोचेस है, तो आप इस तरह के रेड वाले कॉकरोच हिट का यूज़ कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर मैं इसे जड़ से दूर भगाने का उपाय बता रही हूँ। अभी तक मैंने अपने लाइफ एक्सपीरियंस से बस इतनी सी चीज़ समझी है कि अगर आपके किचन में इस तरह के कार्डबोर्ड का कोई सामान होगा, कार्डबोर्ड का डब्बा होगा, तो वहाँ पर आप कितनी भी सफाई क्यों ना कर ले, वहाँ पर कॉकरोचेस डेफिनेटली ही आएंगे। चाहे आप महंगा से महंगा पाउडर यूज़ कर ले, चाहे से आप महंगा से महंगा स्प्रे यूज़ कर ले, लेकिन कॉकरोचेस की प्रॉब्लम बिल्कुल कार्डबोर्ड से आती है। इसीलिए अब मैंने सोचा है कि अपने किचन में किसी भी तरीके का कार्डबोर्ड का डब्बा हो गया, कार्डबोर्ड का सामान हो गया, नहीं रखूँगी। उसकी जगह पर प्लास्टिक वाले ऑर्गेनाइज़र का यूज़ करेंगे और देन अपनी सारी चीज़ों को ऑर्गेनाइज करेंगे। और इस तरीके से टिफ़िन बॉक्स को एक के अंदर एक रख के आप बहुत सारे स्पेस यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं। तो बस सारी चीज़ों को जगह पर लगा दिया है और ये काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। अब एक कबर्ड की सफाई हो गई तो इसके फ्लोर को भी सबसे पहले क्लीन करेंगे, क्योंकि यहाँ स्प्रे गिरा है, कॉकरोचेस हैं, तो सारी चीज़ों को एक तरफ करेंगे। और उसके बाद कार्डबोर्ड से निकले हुए जितने सारे शीशे के आइटम होते हैं, बहुत सारे ऐसे क्रॉकरीज होते हैं जो हम डेफिनेटली सिर्फ गेस्ट के लिए यूज़ करते हैं। हम इंडियंस का तो ये आदत होती है।
बट बहुत दिनों से अगर आपने उन सारी चीज़ों को नहीं निकाला है तो आप जब अपने किचन की डीप क्लीनिंग करें तो तो उसे निकाल के अच्छी तरीके से वॉश करना आप बिल्कुल ना भूलें। इस तरीके से मैं वन बाय वन करके सारी चीज़ों को बाहर निकालेंगे और ये यस देखिए इतने सारे कार्डबोर्ड यहाँ पर जमा हुए हैं। इन कार्डबोर्ड को निकालेंगे और सीधे अपने घर से बाहर मैं इसे फेंकने वाली हूँ, क्योंकि यही एक जड़ होता है कॉकरोचेस को किचन में लाने के लिए। तो सुबह ही मैंने अपने बर्तन को साफ़ सफाई कर ली थी, तो बर्तन को मैंने जगह पे बिल्कुल ही रखा, क्योंकि मैंने आज पहले ही से डिसाइड करके रखा था कि किचन की डीप क्लीनिंग करूँगी, क्योंकि मुझे अपने बर्तन के रैक को भी अच्छी तरीके से साफ़ करना है। अब आ जाते हैं दूसरी तरफ। दूसरी तरफ जितने सारे हमारे डब्बे होते हैं, कंटेनर होते हैं, जार होते हैं, उसे मैं एक बार चेक करूँगी और जो भी कंटेनर डब्बा मुझे लग रहा है कि ये गंदा हो गया है उसे मैं डालूँगी सिंक एरिया पे। सिंक एरिया में डालने के बाद मुझे लगा कि ये वाला जो मेरा रैक है वो बहुत ही ज़्यादा गंदा नहीं है, क्योंकि मुझे याद है कि मैंने ठीक एक हफ्ते पहले यहाँ की साफ़ सफाई की थी जब यहाँ पर कुछ गिर गया था और उसके बाद कुछ चीज़ों को रिफ़िल करना था, तो बस उसे हम रिफ़िल करके अपनी जगह पे रख देंगे। अब आ जाते हैं अपर सेक्शन की तरफ। तो अपर सेक्शन में मैं वो सारी चीज़ें रखती हूँ जिसे हमने अच्छे से डब्बे में भर के रखना पड़ता है, ताकि इसमें किसी भी तरह का मॉइस्चर वगैरह ना लगे। तो वन बाय वन करके सारी चीज़ों को बाहर निकालेंगे और कुछ डब्बे पीछे रहने के कारण उसमें रखे हुए सामान कम्प्लीटली ही ख़राब हो जाते हैं। ये कॉमन प्रॉब्लम है, लेकिन अगर हम सही तरीके से अपनी चीज़ों को ऑर्गेनाइज करके रखें तो ये प्रॉब्लम हमारे किचन में, हमारे डेली लाइफ में कभी नहीं आएगी, जिससे पैसों की भी वेस्टेज नहीं होगी। तो यहाँ पर मैंने बहुत सारे डब्बों को चेक किया। इस तरह के पाउडर जिसमें रहता है, इसमें सत्तू बेसन वगैरह रहते हैं, उसे मैं क्लीन नहीं करूँगी, उसका सब डब्बा को ऊपर से पोंछ के अपनी जगह पर रखेंगे। जिसमें दाल है, जिसमें बादाम है, उन सारी चीज़ों को एक मैं प्लेट में निकालूंगी और उसके डब्बे को क्लीन करने के लिए रखूँगी, क्योंकि ये बहुत ही कम मात्रा में है। अच्छा होगा यहाँ पर मेरा कंटेनर साफ़ हो जाए। तो इस सारी चीज़ों को मैंने बाहर, तो यहाँ पर बहुत सारे डब्बे इकट्ठे हो गए जिसे मुझे साफ़ करना है, लेकिन अभी मैं इसे साफ़ नहीं करूँगी, कुछ चीज़ें और निपटा लेते हैं, उसके बाद आएंगे इस सेक्शन की तरफ। तो यहाँ पर मैंने एक बड़ा से पॉली बैग भी रखा है जिसमें मैं अपने वेस्ट आइटम को डाल सकूँ, कोई भी प्लास्टिक हो गया, कोई सामान ख़राब हो गया, तो वो सारी चीज़ों को डालने के लिए भी आप एक पॉलीथीन या बैग को हमें हमेशा अपनी आंखों के सामने रखें जब आप क्लीनिंग करें। दूसरे कबर्ड को भी, भी हम डीआईवाई क्लीनर से साफ़ करेंगे। बस जिस तरीके से आप अपनी चीज़ों को अरेंज करते हैं, कोशिश करें कि उसी तरह से आप चीज़ों को ले और वापस से वही जगह पे रख दें। ऐसा करने से कभी भी आपका किचन अनऑर्गेनाइज नहीं होगा और यहाँ पर क्लीनिंग आपके लिए सबसे ज़्यादा ईजी टास्क हो जाएगी। तो इस तरीके के गोल वाले डब्बे में मैं फ्रायम्स और पापड़ वगैरह रखती हूँ और इस तरीके से मैंने अपने किचन के दूसरे वार्डरोब को भी कम्प्लीटली ऑर्गेनाइज कर लिया है। अच्छा, यहाँ पर क्लीनिंग के दौरान मुझे कुछ ऐसी चीज़ें मिले जो हमारे घर पे डेफिनेटली ही ख़राब हो जाते हैं।
इस तरीके का कोई स्नैक्स हो जाता है, कोई बिस्किट में अगर मॉइस्चर आ गया तो वो कम्प्लीटली बेकार हो जाता है और मिक्सचर का डब्बा। तो ये सारी चीज़ों को आप बिल्कुल आंखों के सामने रखें। क्या होता है कि हम धीरे धीरे करके जब ये पीछे चला जाता है तो ये हम देखना भूल जाते हैं और फिर इसे कंज्यूम भी नहीं कर पाते हैं, जिस कारण से ये सारी चीज़ें ख़राब हो जाती हैं। तो अब मैं धीरे धीरे करके क्लीनिंग के बहुत ही नज़दीक आते जा रही हूँ। अब जैसे कि मैंने यहाँ पर आप लोग कहा कि यहाँ पर मैं कार्डबोर्ड का यूज़ नहीं करने वाली हूँ एज ए ऑर्गेनाइज़र, इसलिए यहाँ पर मैंने एक प्लास्टिक का फ्लैट ऑर्गेनाइज़र लिया है और इसमें जितने सारे मेरे क्रॉकरी के आइटम हैं, ग्लास हो जाता है, कप हो जाता है, उसे मैं यहाँ वन बाय वन करके अरेंज करूँगी, जो देखने में सुंदर भी लगेगा और ईजी टू हैंडल भी रहेगा। इसे मैं रखूँगी अपने कबर्ड के नीचे वाले सेक्शन पर जहाँ से मैंने इसे निकाला था और ये एक बहुत ही अच्छा तरीका है अपने क्रॉकरी को ऑर्गेनाइज करने का अगर आपके घर पर छोटा किचन है। तो जैसे कि हम लेडीज़ के हज़ार काम होते हैं और उन्हीं कामों में सबसे बड़ा काम होता है खाना बनाने का। तो सफाई तो एक तरफ, बट घर पे टाइम पे लंच होना भी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। इसलिए यहाँ पे मैंने चावल को लगा दिया है बनने के लिए। बाकी दाल और सब्जी मैंने मॉर्निंग में ही बना लिया था, क्योंकि मैंने एक रात पहले ही डिसाइड कर लिया था, अपने दिन को पूरी अच्छी तरीके से मैनेज किया था कि मैं नेक्स्ट डे किस तरीके से अपनी सारी चीज़ों को एग्जीक्यूट करूँगी। अब यहाँ पर जैसे कि देख सकते हैं बहुत सारी चीज़ों को धोने के लिए जमा हो चुके हैं और ये जो मेरा स्टील का रैक है बर्तन रखने के लिए, उसे मैं हटा के ये जो CounterTop है उसे मैं क्लीन करूँगी। तो इसे मैं नीचे की रखा, इसे भी साफ़ करेंगे लेकिन अभी नहीं, थोड़ी देर के लिए बाद। तो यहाँ पर मैंने डिश वॉश से अच्छी तरीके से इस काउंटर को काउंटर को साफ़ किया है, क्योंकि क्योंकि रैक होने की वजह से यहाँ पर रोज़ सफाई अच्छी तरीके से नहीं हो पाती है। आज मौका मिला है क्यों ना किचन को हर कोने से बहुत ही ज़्यादा ही चमकता दमकता बनाया जाए और यस बैक्टीरिया फ्री भी। तो इस CounterTop की अच्छी तरीके से सफाई करने के बाद यहाँ पर मैंने एक टॉवल को रखा है और अब धो रही हूँ अपने जितने सारे डब्बे हैं, जार है, कंटेनर है, वन बाय वन करके सारी चीज़ों को धोएंगे। अच्छी तरीके से क्लीन करना इसके डब्बों को, इनके ढक्कन को काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि वहीं पर हमारी चिकनाई बैठती है और चिकनाई होने के कारण ये अच्छा नहीं नज़र आता है। टॉवल में लगा देंगे ताकि ये ड्राई भी बहुत ही जल्दी हो जाए और सारी चीज़ें मेरी वापस से जगह पे आ जाए। कुछ बड़े डब्बे थे जिसे मैंने रखना है अपने बालकनी एरिया में ताकि ये सूख सके।
जिस अब यहाँ पर जब किचन क्लीनिंग की बात हो रही है तो हम किचन अप्लाइंसेस को किस तरीके से छोड़ सकते हैं। अगर आपके मिक्सर ग्राइंडर में इस तरीके के दाग आ गए हैं और ये साफ़ नहीं होता है तो विश्वास मानिए ये डीआईवाई क्लीनर इसे साफ़ करने में बहुत ही ज़्यादा ही यूज़फुल होता है। कम एफर्ट में आप एक बेहतर चीज़ें पा सकते हैं। बस इसे स्प्रे करके पाँच से दस मिनट एज इट इज़ छोड़ दें और इन दस मिनटों में मैं इस रैक को भी साफ़ कर लूँगी। ऊपर की तरफ तो ये गंदा बिल्कुल नहीं है क्योंकि मैंने रिसेंटली इसे परचेस किया था और बस नीचे की तरफ कुछ पानी के दाग हो गए, तो इस डीआईवाई क्लीनर को इसमें लगा के एक कपड़े से हम इसे पोंछेंगे तो ये बिल्कुल ही नया और दमकता हुआ आपका स्टील रैक भी बन के आ जाएगा। इस डीआईवाई क्लीनर से आप बहुत तरीकों की सफाई बहुत ही ईजिली कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं अब बस तो यहाँ पर मैं सारे बर्तन को वन बाय वन करके रखूँगी। एंड यस, जब तक मैंने इसे मिक्सर ग्राइंडर का भी टाइमर हो गया था, तो बस एक कपड़े से हम इसे पोंछ देंगे। आप देख सकते हैं कि बहुत ही ईजिली सारी चीज़ें हट गई है और हमारा मिक्सर ग्राइंडर भी साफ़ सुथरा हो चुका है। इसे लगा देंगे अपनी जगह पे। तो जैसा कि मैंने कहा कि एक औरत के बहुत सारे काम होते हैं, उसे बहुत सारी चीज़ों को मैनेज करके चलना पड़ता है। तो इतने कामों करने के बाद आरव आ गया था स्कूल से, उसे भी अच्छी तरीके से फ्रेशअप किया एंड देन आ गए उसे खाना खिलाने के लिए। मैं भी लंच ब्रेक लूँगी और लंच ब्रेक के बाद अपने बचे हुए कामों को पूरा करूँगी। तो लंच करने के बाद बहुत कुछ किचन में साफ़ सफाई करने के लिए तो अब नहीं बचा है। जितने सारे ऑर्गेनाइज़र मैं अपने किचन में यूज़ करती हूँ, चाहे वो स्पून्स कटलरी रखने के लिए हो, चाहे वो आपके मसाले के डब्बे रखने के लिए हो, उन्हें हम निकालेंगे और अच्छी तरीके से यहाँ पर मैं वॉश करूँगी। तो ये सारे ऑर्गेनाइज़र भी बहुत टाइम टू टाइम गंदे हो जाते हैं, लेकिन अगर आप समय रहते इन्हें साफ़ कर लेते हैं तो इसकी जो ओरिजिनल वाली चमक है वो हमेशा ही बरकरार रहती है। तो ऊपर की सफाई तो बहुत अच्छी तरीके से हमने कर ली। ये जो दो कबर्ड है उसे भी हम निकालेंगे, जिसमें मैं रखती हूँ अपने पेनेट्री के बहुत सारे आइटम। बस यही दो रैक है जहाँ पर मैं अपने पेनेट्री के सारे आइटम को रखती हूँ और मैं दिखाती हूँ कि अब आप इसे किस तरीके से ऑर्गेनाइज करते हैं। तो जैसे ही मैंने खोला तो कुछ कॉकरोचेस मुझे दिखे, तो उन्हें हटाएंगे सबसे पहले। I know कॉकरोचेस को मारना गलत है, बट बहुत ही डिफ़िकल्ट है ये सारी चीज़ें करना। एक यहाँ पर मैं इस तरीके का डीआईवाई ऑर्गेनाइज़र यूज़ करती थी, कार्डबोर्ड का था, तो इसे भी जैसा कि मैंने कहा कि कार्डबोर्ड की सारी चीज़ें आज मैं अपने किचन से हटा दूंगी। तो पेनेट्री मैं कल लेके आई थी तो उन्हें अपनी जगह पे लेंगे और इस तरीके का मैंने प्लास्टिक वाले ऑर्गेनाइज़र का यूज़ किया है। तो वन बाय वन करके अपनी चीज़ों को इस पर लगाएंगे और जितने सारे पेनेट्री के आइटम हैं उसे मैं यहाँ पर रख दूँगी। एक और ऑर्गेनाइज़र ऐसा लिया है जिसमें छोटे वाले पैकेट्स होते हैं, जैसे हमारा पचफोड़न हो जाता है, जीरा, धनिया, गरम मसाला, जितने सारे छोटे छोटे पैकेट्स होते हैं उसे मैं इस ऑर्गेनाइज़र में रख रही हूँ। और इस तरीके से रखने से आपकी हर चीज़ें बहुत ही ज़्यादा ही खूबसूरत लगती है और इसे एक्सेस करना आपके लिए आसान हो जाता है। तो इसे भी बस अपनी जगह पर रख देंगे।
ही साथ अंद, अंदर की तरफ सफाई करने के साथ साथ बाहर जो डोर है उसे भी मैं साफ़ करती जा रही हूँ, ताकि इसके लिए मुझे कुछ एक्स्ट्रा एफर्ट नहीं लगाना पड़े। दूसरे वार्डरोब की तरफ आ जाते हैं तो यहाँ भी मेरा पैनेट्री का बहुत सारा आइटम रहता है जिसे मैं एज इट इज़ रखती हूँ, कोई ऑर्गेनाइज़र यूज़ नहीं करती हूँ। तो सारी चीज़ों को निकालेंगे। लाइनर में मैंने न्यूज़पेपर का यूज़ किया था, लेकिन आज मैंने सोचा है कि <laughs> जैसा कि सारी चीज़ों को हटाएंगे, कार्डबोर्ड, न्यूज़पेपर, कोई भी पेपर, तो लाइनर वगैरह को हटा के सिंपल डायरेक्ट अपने रैक में अपनी चीज़ों को अरेंज करेंगे। नीचे की तरफ मेरे वो सारी चीज़ें रहते हैं जो बल्क में रहते हैं, जैसे ऑयल हो जाता है, चावल हो जाता है, आटे का डब्बा हो जाता है, चावल के अनेक डब्बे हो जाते हैं, उन सारी चीज़ों को मैंने यहाँ पे लगाया है। And that's how I organise my kitchen. I know थोड़ा सा टाइम आपको यहाँ पर ज़रूर देना होगा जब आप अपनी किचन की कोई भी स्पेस की डीप क्लीनिंग करते हैं, लेकिन उसके बाद जो आप रिलैक्स होते हैं और जिसके बाद जो आपको खुशी मिलती है वो आउट ऑफ द वर्ल्ड होती है। गृहिणी के लिए एक साफ़ सुथरा घर उसके लिए सबसे बड़ी ब्लेसिंग होती है। और अगर आपके घर पे इस तरह की सफाई आप महीने में एक बारी कर ले तब आपका घर कभी भी अनऑर्गेनाइज नहीं लगेगा। डब्बे भी ड्राई हो चुके थे तो सारी चीज़ों को मैं उसमें भर रही हूँ। And that's all for today. मैं प्रिया आप लोग से फिर से मिलूंगी न्यू वीडियोज़ के साथ, यूज़फुल वीडियोज़ के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।
Bye bye.